हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। आज हम इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने जा रहे हैं जो कि rrb group d के एग्ज़ाम्स में प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं। तो ये सभी क्वेश्चन जो हैं, जो आने वाले एग्ज़ाम है rrb group d का और, और भी अन्य जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है उसके दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को पूरा देखें। साथ ही साथ जो हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं उनसे अनुरोध है कि इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थान भारतीय मानक समय याम्योत्तर के सबसे नज़दीक स्थित है? ऑप्शंस हैं बिलासपुर, फैजाबाद, मिर्ज़ापुर या कोरापुट। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी यानी ऑप्शन चार, कोरापुट। कोरापुट कहाँ स्थित है? यह उड़ीसा में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगर जैसे ही मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, अगर आपको क्वेश्चंस पहले से इसका आंसर पता है तो आप फटाफट कमेंट बॉक्स में भी हमें इसका आंसर बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत सबसे बड़ा उत्पादक, निम्न ऑप्शन में से हमें देखना है कि किसमें है, भारत कौन से उत्पादन में भारत सबसे बड़ा उत्पादक है। कहवा यानी कॉफ़ी, कॉफ़ी में नहीं है। क्यों? क्योंकि कॉफ़ी का जो उत्पादक है वो कौन है? ब्राज़ील, ब्राज़ील है। उसके बाद आता है गन्ना। जी हाँ, गन्ना के उत्पादन में जो है भारत है वो सबसे बड़ा उत्पादक भारत गन्ने का है। तिलहन की बात करें तो तिलहन में जो है भी ब्राज़ील ही है। और उसके बाद आता है तंबाकू, तो तंबाकू के उत्पादन में चाइना सबसे प्रमुख उत्पादक कंट्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खो खो खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से सभी को पता होगा लगभग। खो खो खेल में नौ खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा एक पक्षी अभ्यारण्य है? तो ये जो नीचे जो है अभ्यारण्य के नाम दिए हुए हैं और इसमें से आपको पहचानना है कि कौन सा पक्षी अभ्यारण्य है। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान ये नहीं है। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है वह शेर, शेर का राष्ट्रीय उद्यान है और ये कहाँ है? उत्तराखंड में है। ओके, नेक्स्ट है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान आप लोगों को पता होगा कि एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है, तो ये भी नहीं है, ठीक है। और ये कहाँ है? काजीरंगा उद्यान जो है ये है असम में।
अगला है रणथंभौर अभ्यारण्य। रणथंभौर अभ्यारण्य जो है वह सवाई माधोपुर में है, राजस्थान में स्थित है और यह टाइगर्स के लिए फेमस है, तो ये भी नहीं है। यानी लास्ट बचता है हमारा ऑप्शन चार, वेदांतंगल अभ्यारण्य। वेदांतंगल अभ्यारण्य जो है वह तमिलनाडु में है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है दीन इलाही को प्रचारित करने का अकबर का उद्देश्य क्या था? तो इसका क्या उद्देश्य था? सभी धर्मों में एकता लाना। अकबर का उद्देश्य था सभी धर्मों में एकता लाना, इसलिए उसने दीन इलाही जो है वो प्रचलित किया था। एलिफेंटा गुफाएं निम्नलिखित में से किसके पास हैं? तो एलिफेंटा की जो गुफा है वो मुंबई के पास है, यानी मुंबई में स्थित है लगभग, और इसको जो है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल कर लिया गया है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हिंदुस्तान रिपब्लिकन संगठन की स्थापना कहाँ की गई? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कानपुर, ऑप्शन दो, कानपुर में इसकी स्थापना की गई थी हिंदुस्तान रिपब्लिकन संगठन की। इसके संस्थापक जो थे वो सचिंद्रनाथ सान्याल, सचिंद्रनाथ सान्याल जो है थे इनके इसके संस्थापक थे और इसकी स्थापना जो है तीन अक्टूबर सन 1924 में हुई थी। और इसका उद्देश्य क्या था इस संगठन का? इस संगठन का उद्देश्य था भारत को अंग्रेजी शासन से स्वतंत्रता दिलाना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सन अठारह सौ सत्तासी में भारतीय राष्ट्रीय समाज कांग्रेस की स्थापना किसने की? तो भारतीय राष्ट्रीय समाज कांग्रेस की जो स्थापना की थी वो की थी एम जी रानाडे रानाडे ने सन अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में। रविंद्रनाथ टैगोर निम्न निम्न नाम से भी जाने जाते थे। किस किस नाम से जाने जाते थे? गुरुदेव। उनको गुरुदेव कह के भी पुकारा जाता था और गुरुदेव की जो उपाधि उन्हें महात्मा गांधी ने दी थी। नेक्स्ट है तिब्बत तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन तीन, यमुना। तिब्बत की सांगपो नदी जो है भारत में यमुना के नाम से जानी जाती है। प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणतम बिंदु कन्याकुमारी है। कहाँ है? भूमध्य रेखा के उत्तर में। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है पुस्तक हैरी पॉटर के लेखक कौन है? हैरी पॉटर आप लोगों ने फिल्म भी है, इसकी बनी हुई सीरीज़ है, आप लोगों ने देखी होगी शायद। उसके राइटर आप लोग जानते भी हो शायद, और जो नहीं जानते उनके लिए है। तो इनके, इसके जो राइटर थे जे के रॉलिंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं? तो मौलिक कर्तव्यों से संबंधित जो प्रावधान दिए गए हैं अनुच्छेद इक्यावन ए में दिए गए हैं। अनुच्छेद 18 में क्या है? अनुच्छेद 18 में उपाधियों का अंत, अंत के रिगार्डिंग ये है अनुच्छेद 18, जिसमें उपाधियों को अंत, अंत के बारे में लिखा गया है कि जो उपाधियाँ होती हैं उसको किस प्रकार जो है समापन किया जाए। नेक्स्ट है इसमें जो है अनुच्छेद इक्यासी, अनुच्छेद इक्यासी जो है वो लोकसभा की संरचना को परिभाषित करता है। और साथ ही देखते हैं अनुच्छेद, अनुच्छेद इक्कीस ए क्या है। अनुच्छेद इक्कीस जो ये है वो है शिक्षा के अधिकार को बताता है। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको ध्यान से देखें। नेक्स्ट है कृष्णदेव राय, जिन्होंने 1509 से पंद्रह तक विजयनगर शासन पर शास, विजयनगर पर शासन किया, किस राजवंश से संबंधित थे? तो कृष्णदेव राय जो थे वो तुलुव वंश राजवंश से संबंधित थे। और तुलुव राजवंश की जो स्थापना की थी वो किसने की थी? तुलुव नरस नायक ने की थी। और इन्होंने कब की थी? सन चौदह सौ इक्यानवे ईस्वी में तुलुव नरस नायक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिरोशिमा पर परमाणु बम कब गिराया गया? तो हिरोशिमा पर परमाणु बम द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सन उन्नीस सौ पैंतालीस यानी छः अगस्त सन उन्नीस सौ पैंतालीस को गिराया गया था, जिसमें लाखों लोग मारे गए थे। और ये हिरोशिमा कहाँ है? जापान का शहर है। हिरोशिमा और नागासाकी दो शहरों पर छः और नौ अगस्त को संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा बम गिराया गया था। नेक्स्ट है, चाय और कॉफ़ी किस मिट्टी में उगाई जाती है? ये डैश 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 है, इसमें हमें मिट्टी का नाम लिखना है।
तो चाय और कॉफ़ी उगाई जाती है लेटेराइट मिट्टी में। लेटेराइट मिट्टी मतलब जहाँ मौसम के हिसाब से जो परिवर्तन आता रहता है उस जगह पे ये मिट्टियाँ होती हैं लेटेराइट मिट्टी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है पेम्बा द्वीप निम्नलिखित में से किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो पेम्बा द्वीप है कहाँ, पहले ये देखिए। पेम्बा द्वीप जो है वो अफ्रीका में है और ये लौंग की खेती के लिए फेमस है। भारत का कौन सा राज्य वर्जीनिया तंबाकू के नाम में के उत्पादन में अग्रणी है? वर्जीनिया तंबाकू जो है एक तंबाकू की किस्म है और इसके उत्पादन में कौन सा राज्य है जो भारत का वो अग्रणी है, यानी मतलब सबसे आगे है? तो आंध्र प्रदेश वर्जीनिया तंबाकू के उत्पादन में अग्रणी राज्य है। नेक्स्ट है, भारत के महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के अटॉर्नी जनरल यानी महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव के लिए कौन सा कीट उपयोगी नहीं है? तो इसमें जो चार कीट दिए हैं उसमें मधुमक्खी, रेशम कीट और लाख कीट तीनों उपयोगी है। धान कीट, धान धनु जो है ये कीट ये, ये जो है मानव के लिए उपयोगी नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और आपके ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये वीडियो, अगर आपको ये क्वेश्चन कोई समझ नहीं आया तो आप इसको दोबारा रिपीट करके देख सकते हैं। साथ ही साथ आपके अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।